आप जब देंगे उसको 18 साल तक, मान लीजिए हमको सौ रुपये देना ही देना पर डे, तो एक महीने में 30 दिन होते, 30 दिन के हिसाब से आपने जो है तीन हज़ार रुपये की एक एसआईपी शुरू कर दी। उसकी बच्चे की एक एसआईपी आपने तीस हज़ार, तीन हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से शुरू कर दी। देखिए एसआईपी में आपको रुपी कास्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिलेगा कि जब मार्केट नीचे होगी तो आपको ज़्यादा यूनिट्स मिलेंगे और जब मार्केट ऊपर होगी तो आपको कम यूनिट्स मिलेंगे। लेकिन जब आप सेल करेंगे तो उस समय जो एनएवी होगी उसको आप नंबर ऑफ यूनिट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपकी वैल्यू होगी, आपके बच्चे को मिल जाएगी। hello friends, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है म्यूचुअल फंड की बात आपके साथ हिंदी में। आज हम लोग चर्चा करेंगे कि SIP for new born baby, नवजात शिशु के लिए एसआईपी। अगर मिस्टर शुभ जो है अपने उनके बेटा हुआ है अभी तुरंत एसआईपी कर दें तो जब वो 18 साल का पूरा होगा तो लखपति बन चुका होगा। आज के हिसाब से, उस समय के हिसाब से नहीं, जो आज के हिसाब से वो लखपति बन चुका होगा। उसके पास कम से कम 9 लाख रुपए होंगे आज के समय के हिसाब से, उस समय के हिसाब से तो ज़्यादा होगा। तो आज हम इस पे चर्चा करेंगे। देखिए, सोचते सभी लोग हैं लेकिन करने के लिए थोड़ा सा टाइम नहीं दे पाते हैं। आजकल आजकल करते हुए टालते हुए चले जाते हैं और फिर बाद में क्या होता, अंतिम टाइम पे जा कर के जब बच्चे को आवश्यकता पड़ती है तो जा कर के किसी न किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की हेल्प में जाते हैं, शरण में जाते हैं कि मुझे जो है आप लोन दे दीजिए जिससे हम अपने बच्चे की हायर एजुकेशन कर सकें। इस तरह कई चीज़ें होती हैं। तो आज हमने कैलकुलेशन किया है कि अगर किसी के न्यू बॉर्न बेबी हुआ है, हॉस्पिटल से जैसे वो घर आया और उसकी एक तीन हज़ार रुपये की एसआईपी कर दी जाए, 18 साल की जब एज उसकी पूरी हो तो वो एसआईपी अपने आप बंद हो जाए। उसमें पहले ही टाइम लिख दिया जाए कि 18 साल के लिए एसआईपी करनी है। अब कई लोगों के दिमाग में ये बात आ रही होगी कि जो नया बेटा अभी हुआ है, बच्चा हुआ है, उसकी एसआईपी कैसे हो सकती है। कई लोगों के दिमाग में ये बात आ रही होगी, ना तो उसका पैन कार्ड है, ना उसका आधार कार्ड है, अभी फोटो भी नहीं खींच पाई है, कैसे होगा। तो इस पे भी चर्चा की जाएगी। देखिए, पहली चीज, जितने भी माइनर बच्चे होते माइनर बच्चे होते हैं, नाबालिग बच्चे होते जिनकी उम्र 18 साल नहीं होती, उनका अंडर गार्जियनशिप में जो है निवेश शुरू हो जाता है।
जब आपके बेटा या बेटी जो भी हुआ है तो उसके लिए आपको जो हॉस्पिटल से सर्टिफिकेट मिलेगा, अस्पताल से जो सर्टिफिकेट मिलेगा, उस पर नाम लिखा हुआ है, या नगर निगम का तुरंत आप सर्टिफिकेट बनवाएंगे, बर्थ सर्टिफिकेट नगर निगम से बनवाएंगे, उसमें पेरेंट्स का नाम आ जाएगा और ये अंडर गार्जियनशिप में आपकी एसआईपी शुरू हो जाएगी। बेटे का नाम अंडर गार्जियनशिप आपका नाम आ जाएगा और जो पेरेंट्स होंगे, मान लीजिए मिस्टर शुभ हैं, उनके बेटा हुआ जिसका नाम खुश है, एक सप्ताह के अंदर इनका नगर निगम का सर्टिफिकेट बन के आ गया, सबसे आसानी से वही बनेगा। तो इन्होंने मिस्टर खुश के नाम से एक एसआईपी शुरू कर दी, खुश अंडर गार्जियनशिप शुभ, और इसमें जो शुभ हैं इनकी सारी डिटेल्स लग जाएगी, केवाईसी भी इन्हीं की लगेगी और जो है बैंक अकाउंट भी इन्हीं का लगेगा, पैन आधार भी इन्हीं का, सारी चीज़ें लग जाएंगी। मिस्टर शुभ जो फादर हैं, या मदर चाहें तो मदर भी कर सकती हैं, लेकिन इसमें आपको एक नामनी भी बनाना होगा, तो नामनी आप किसी को भी बना दीजिए। उसके बाद ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर सब आपकी ही चल जाएगी, बच्चे बच्चे की कुछ ज़रूरत नहीं है। जब बच्चे और एसआईपी आपको शुरू करनी है तीन हज़ार रुपये की, सभी लोग अपने अपने हिसाब से कर सकते हैं, ये नहीं तीन हज़ार का ही फार्मूला बिल्कुल फिट बैठ जाए उनके दिमाग में, जिसकी जो क्षमता है उसके हिसाब से करें। अगर किसी की क्षमता तीस हज़ार रुपये महीने की है, तीस हज़ार रुपये करे, साठ हज़ार की है, साठ हज़ार रुपये महीने करे, या अगर मान लीजिए किसी की क्षमता है तीन सौ रुपये सिर्फ महीने की, वो तीन सौ रुपये ही करे। मैंने तीन हज़ार रुपये इसलिए लिया है एग्जाम्पल कि ये सौ रुपये कम से कम पर डे बचाएं। आप सौ रुपये पर डे आज से ही मान के चलिए कि हम अट्ठारह साल तक बच्चे को अपने जो है पॉकेट मनी देंगे। आज के समय में सौ रुपये पर डे कुछ नहीं है बच्चे, अगर वो निकलते हैं तो पता चला उससे ज़्यादा खर्च हो जाता है। और जब वो अट्ठारह साल सत्रह अट्ठारह का जाएगा उस समय तो सौ रुपये की वैल्यू उसके लिए वही होगी आज के समय में जो तीस चालीस बीस तीस रुपये की है। तो इस तरह से आप जब देंगे उसको अट्ठारह साल तक, मान लीजिए हमको सौ रुपये देना ही देना पर डे, तो एक महीने में तीस दिन होते हैं, तीस दिन के हिसाब से आपने जो है तीन हज़ार रुपये की एक एसआईपी शुरू कर दी उसकी। बच्चे की एक एसआईपी आपने तीस हज़ार तीन हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से शुरू कर दी। देखिए एसआईपी में आपको रुपी कास्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिलेगा कि जब मार्केट नीचे होगी तो आपको ज़्यादा यूनिट्स मिलेंगे और जब मार्केट ऊपर होगी तो आपको कम यूनिट्स मिलेंगे। लेकिन जब आप सेल करेंगे तो उस समय जो एनएवी होगी उसको आप नंबर ऑफ यूनिट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपकी वैल्यू होगी, आपके बच्चे को मिल जाएगी।
अब दूसरी चीज़ ये है कि अगर हम तीन हज़ार रुपये महीने की एसआईपी कर रहे हैं तो 18 साल बाद कितना पैसा मिलेगा? आपने उसको लखपति बना दिया है, उसको लखपति बना दिया। कैसे बना दिया? इस तरह से जब आप जमा करेंगे तो 18 साल में आप टोटल जमा करेंगे छः लाख अड़तालीस हज़ार रुपये। छः लाख अड़तालीस हज़ार रुपये आप जो है 18 साल में बच्चे का अपना जमा कर देंगे तीन हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से। और 15 परसेंट अगर हम माने जीडीपी प्लस इन्फ्लेशन को हर एक देश को चलाने के लिए, देखिए किसी भी देश की जो है जीडीपी कभी भी जीरो नहीं हो सकती, किसी भी देश की जीडीपी कभी भी जीरो नहीं हो चुक हो सकती है। तो जीडीपी प्लस अगर इन्फ्लेशन को हम जोड़ लें तो 15 परसेंट जो है रिटर्न आता है। 15 परसेंट के हिसाब से 18 साल में इनको मिलेगा जाकर के उनतीस लाख सैंतालीस हज़ार एक सौ पंचानवे रुपये, कम से कम, इससे ज़्यादा ही होगा। और उसकी अगर आज के समय में आप देखें वैल्यू कितनी है, इन्फ्लेशन रेट के हिसाब से सात परसेंट महंगाई दर मान लें तो आज के समय में जो है आठ लाख बहत्तर हज़ार रुपये की जो वैल्यू है वो 18 साल बाद जो है उनतीस लाख सैंतालीस हज़ार रुपये की होगी। तो आज के समय से जैसे बच्चा हुआ आपके, आपने उसकी एसआईपी कर दी तीन हज़ार रुपये की, आपने उसको लखपति बना दिया। अगर एसआईपी कंटिन्यू विधिवत चलती रहेगी, आप किसी भी तरह का व्यवधान नहीं उत्पन्न करेंगे, तो जब बच्चा आपका मेजर होगा तब तक वो लखपति बन चुका हो, होगा, हो सकता मिलियनरेट बन चुका होगा, दस लाख रुपए उसके पास इकट्ठे हो चुके होंगे। तो इस तरह से आज हमने आपको बताया कि एसआईपी फॉर नवजात शिशु। अच्छा, एक क्वेरी और पूछी है हमसे किसी ने, ये बाहर हैं कि जो लोग बाहर रहते वो अपना म्यूचुअल फंड में निवेश कैसे कर सकते हैं या उनका जो है निवेश कैसे कर सकते हैं, केवाईसी कैसे बनेगी। पहली चीज़ तो इसमें यह देखना होगा कि आपकी नागरिकता जो है भारतीय है या बाहर की है, यानी या, या एनआरआई है या रेजिडेंस इंडियन है, आरआई है। अगर आरआई है तो आप कोई दिक्कत नहीं, आपकी केवाईसी ऑनलाइन बन जाएगी, आपका इन्वेस्टमेंट शुरू हो जाएगा। हाँ, एनआरआई अगर बन चुके हैं, आपके पास एनआरई या एनआरओ अकाउंट्स होगा, उसके द्वारा आपकी एसआईपी शुरू हो जाएगी। केवाईसी में काम कुछ आपसे एडिशनल चीज़ें मानी मांगी जाएंगी, जैसे वहाँ का टिन नंबर हो गया या कहाँ आप काम करते हैं, इस तरह से आपकी एसआईपी बन भी बन जाएगी और आपका निवेश भी हो जाएगा। इसलिए आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप कहीं से भी हो अपना निवेश शुरू कर सकते हैं।
इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Financial With Gopi Krishna को सब्सक्राइब नहीं किया है, अवश्य सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास ज़्यादा से जल्दी से जल्दी पहुंचता रहेगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स भी करें और दूसरे लोगों को भी ऐसा करने के लिए बोलें, जिससे वो भी फाइनेंशियल सेक्टर्स के विषय में जागरूक हो सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।